सबी देखने वालों का देशीन विदेश में स्वागत है मैं आपको लेकर आया हूँ नोर्दन इटली के एक शहर वेरोना में जिसके पास में स्थित है एक जील जो इटली की सबसे बड़ी जील मानी जाती है और यूरॉप की भी सबसे बड़ी जीलों में से एक है और यह जील फेमस है अपने साफ सुत्रे पानी के लिए और यहां पर काफी स्पोर्ट्स इवेंट्स भी और्गनाईज किये जाते हैं जलक्रडाय करते हुए दो बथके मेरे सामने जलक्रडाय के पास और हमारे नू मोडू स्टर रवी और हम निकलेंगे पर एक अदर देस्टिनाशन विच इस नोन अगार्दा लंड लग्स एफ इप इस ओपन और नोट करते हैं झ मोड्वे तेपल को जाता हैं झाल इस तीज़ की चैता हैं झाल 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 और अब हम पहुँच रहे हैं गार्दा लेंड के पास गार्दा लेंड के पास गार्दा लेंड बिसिकली एक अमिस्मेंट पाक है जिसमें काफी बड़ी बड़ी राइज चूले और यह सब लगे हुए हैं इफ यू आर ट्रैवलिंग नोर्डन इसन इतली विद दे किट्स आगर आप वेरोना बच्चों के साथ आते हैं तो गौर्डा लेंड एक थैस च्वाइस है बच्चों के लिए ओर दोस्तो हम पौंच चुके हैं carnain के सामने ये हैंceğने की मैं और फ्रैंस जहां आप गार्दालेंड की 42 येरो की टिकेट लेके एंटर हो सकते हैं और एंजोय कर सकते हैं पूरा दिन डिफरेंट डिफरेंट राइट्स एंड स्विंग्स के साथ और ये टिकेट से आपको गार्दालेंड की ओफिशल वेबसाइट से मिल जाएंगी जहां से आप ओनलाइन ये टिकेट वो कर सकते हैं और एंजोय थे गार्दालेंड एंड आल कीप कंटिनुव एक्स्प्रोरिंग अधर पार्ट और वेरोना और ये है बेसली काडिसान जीनम जिसका निर्माद 9 ống सतावदी में ववा था और 11 के अर्थ कीट में पूर्म तेयाद बस तो गया था जिसका दुबरह निर्मान किया गया रिस्टोर किया गया और तब से लेकिए आज तक शाफ़ बिलियम सेख्स स्पीर्स के व्यव भी बेसे लिगादी सेंट जीनों ही माना जाता है और दोस्तों यह है कासल वेक्यों ब्रीज जिसका निर्मान यहां के शाजकों के दुआरा आपाथ का अस्तिती में उनके सुरक्षित निकास को सुनिस्ट करने के लिए बनवाया गया था और इसका निर्मान तेरा सो चोवव और तेरा सो चपन के बीच हुआ था और उनिस्टो पैंतालिस में जर्मन टूप स्वारा इस ब्रीज को कम्प्लिटली नश्ट कर दिया गया था इस ब्रीज को दुबारा बनाने की परकिरिया उनिस्टो नचास में सुरू हुई जो की उनिस्टो एक्यावन में जाके समाप टूए टूए ती कर दिया में जाके समाप और दोस्तों यह है विरॉना शहर का किलह जिसे कासल वेक्ई। के नाम से भी जाना जाता है। इस किले की खासिएत ही है कि इसे बहुत ही छोटे और कॉंपक्त रूप में बनाया गया था। कॉंपेक्ट साइज होने के साथ साथ इसमें बहुत ही कम डेकोरेशन किया गया है इसमें कोई भी इंटीर नहीं है और बहुत ही ही साधे तरीके जीर से बनाया गया है और दोस्तों यह है एक व्यू एडिज रिवर का एडिज नदी के दोनों किनारों पे बसा हुआ है यह प्राचीन शहर जिसे वेरोना के नाम से जाना जाता है और आप देख सकते हैं इस वर्ल्ड हरिटेज को देखने के लिए सेलनियों का तांता लगा रहता है नदी के थेज बहाव में नोकायान का आनन्द लेते हुए कुछ स्कूली बच्चे और उनके टीचर्स और दोस्तों हम निकल पड़े हैं वेरोना शहर की पतली पतली गलियों से होते हुए यहां की दूसरी ब्यूटिफुल डेस्नेशन को एक्स्प्रोर करने के लिए वैसे वेरोना शहर एक प्रियावची है विलियम सेक्सपियर और रोमियू जुलिट का भी वेरोना को City of Love कहा जाता है विलियम सेक्स्पियर जो कि एक महाल लेखक थे वो यहीं पैदा हुए थे और उन्होंने अपने नाटक रोमी जूलिट की रसना यहीं की थी और यह हम पहुंच गए हैं हाउस अफ दस जूलिट यह जूलिट का घर है और दोस्तों यह जो सामने आप बैलकोनी देख रहे हैं रोमियो एंड जूलिट जो यह नाटक है उसमें इस बैलकोनी में जूलिट खड़ियों के रोमियो का इंतिजार करती थी यह ऐसा कुछ इसमें चितरन है जिसकी वज़े से यह बैलकोनी काफी फेमस है और आप देख सकते हैं कई जूलिट अभी भी खड़ी हैं उपर एंड यह वेटिंग फॉर दियर रोमियो जूलिट खड़ियों सेलानी यह आते हैं लाखों की संख्या में इसे देखने के लिए और हमने भी वेलकोनी के नीचे खड़ियो के मैंने और मेरे मितर गवी जी ने एक पिक्चर हैंशने का मन बना ही लिया और आपको यहां पर दुनिया बर के सभी फेमस ब्रैंड्स के आउटलेट्स और शोरूंस देखने को मिल सकते हैं और दोस्तों यह है अरेना दी वेराउना इसका निर्मान प्रसम सेंचुरी में हुआ था और यह एक एमफी थीयर्टर है जिसमें कई तरह के कॉंसर्ट और नाक्या प्रस्तुतियां वगेरा हुआ करती थी उस समय इसमें तीस हजार विक्तियों के बैठने की विवस्ता थी और यह तब से लेके आज तक पुरन तया काम में लिया जा रहा है इसमें आज भी ओपेरा और कई तरह के कॉंसर्ट स्काइवजन होता है और यह प्रस्तुत्रूक्चर इन दिस वॉल्ट और अरेना के सामने यह बहुत बड़ा प्याट्सा जिसे प्याट्सा ब्रा के नाम से जाना जाता है और अब हम वापस निकल पड़े हैं वेरोना की पतली सक्री और चमकिली गल्यों से होते हुए दुनिया बर के मशूर ब्राइंड्स का नजारा करते हुए तो दोस्तों वेरोना शेहर की खुबसूरती को अमारे जहन में समेटे हुए और मेरे कैमरे में कैद करके अब हम वापस निकल पड़े हैं घर की और आप मुझे जरूर बताएं यह वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करें बट प्लीज लेपी नो इन अ कमेंट सेक्शन और थैंक्स पूच्छीं थैंक्स पूर यह सपोर्ट रहली अप्रीशिए थैंक्यू वेरी मच्छ शीयू सून